मस्ते दोस्तों, आज हम management accounting में ratio analysis का interest coverage ratio cover करेंगे Interest coverage ratio जो है, वह हमें बताती है, long period solvency, इसका मतलब यह है कि क्या business में long period यह capacity है कि वहें अपनी liabilities को fulfill कर सकें तो उसमें एक ratio है, interest coverage ratio, यह ratio में यह बताती है कि क्या हमारे profit में इतनी ताकत है कि वो जितना भी interest है, उसको pay कर सकेगा, मैं example इसकी पहले formula बताकर बताता हूं interest coverage ratio, ICR का formula है, earning before interest and tax divided by total interest I thought, interest और tax लगाने से पहले जो profit है, उसको भार किया जाए total interest से, तो हम interest coverage ratio निकाल सकते हैं माली जी कि आपके पास lab है, जो next profit है, वह आफ्टर टेक्स है, दस हजार है, तो आपका interest है, दस हजार तो interest coverage ratio होगी है, दस हजार, माली जी जो tax है, वह 50% tax है, tax, it means का 50% हमने काट लिया, यानि दस हजार, add कर देंगे tax का, और दस हजार जो है आपका interest है, तो ये हो गया, दस हजार, दस दस, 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 तीस हजार भाग, दस हजार, तो ये three times आजेगा, इसका मतलब ये है, कि हमारे net profit में इतनी ताकत है, कि ऐसे तीन गुना हम interest pay कर सकते हैं, यानि एक से हमने loan लिया, उसका 10,000 payment किया, दूसरे से loan लिया, उसका 10,000 payment किया, एक अन्य वेक्ति से loan लिया, उसका 10,000 हमने interest pay किया, हमारे इतनी capacity है, जितना यह times जादा होगा, उतना ही हमारे business capacity जादा मानी जाएगी, तथा जो हमारे creditors होगे, वो में छेती loan देंगी, मान लिजे कि हमारा net profit after tax 20,000 है, तो यहां भी 20,000 हो गया, तो interest है 10,000, 20,000, 20,000, 10,000, 20,000 हो गया, तो यह आगया 50,000, 10,000 से भाग करती है, इसको यह हमारा आगया 5 times, 5 times, यानि अब हमारी capacity बढ़ गई, हम 5 गुना जादा व्याज अदा कर सकते हैं, जो हमारे net profit में capacity है, ऐसे ही जितना हमारा times जादा होगा, जितना हमारा net profit जादा होगा, after tax, उतना ही हमारा net worth before tax and before interest जादा होगा, उससे हमारी capacity जादा होगी, तो जितने भी creditors और long period creditors हैं, वो loan देने से पहले यह चीज़ सोचेंगे, ओके, धन्यवाद,